नमस्कार आपका स्वागते राजनामा टीवी पे मैं पुखनम आपके साथ पुर्व सीएम शिवराज सिंग चोहान ने कहा मुख्य मंद्री के पत तो आ जा सकते हैं लेकिन मामा और भाई का पत कभी कोई नहीं चीन सकता शिवराज ने कहा कहीं न कहीं कोई बड़ा उद्देश होगा कई बार राश्तिलग होते होते वनवास भी हो जाता है लेकिन जरूर किसी न किसी उद्देश की पूरती के लिए होता है शिवराज ने बात मंगलवार को बुतनी के शागंच में भाच्पा करकर ताउंसे कही उनकी बाते सुनकर लाटली बहने कले लगकर रोपड़ी शिवराज बोले चिंता मत करना मेरी जिन्दगी आपके लिए चंता जनादन के लिए मेरी बेहनों के लिए है मेरे बेटे बेटियों के लिए है इस धाती पर इसलिए आया हूंकि तुम्हारी जिन्दगी में कोई तकलीफ नहीं रहने दूँगा तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाओंगा पुर्सीम शिवराज ने कहा मैं बहुत गंबिता से कह रहा हूं तुम्हें छोड़कर कभी नहीं जाओंगा क्या अतने छोटे बच्चे कभी सभा में आते हैं ये अपने मामा के लिए आए हैं बहनों की युजनाएं भी जारी रहेंगी और भांजे भांजेों के कल्यार में भी कोई कसर नहीं रहेगी चाय गरीब हो किसानों हमने जो कहा है वो करेंगे लाडली बहना के लिए जो कहा है वो करेंगे सरकार बीजेपी की है कॉंगर्स की थोड़ी है शिवराज ने कहा सरकार काम करेगी लाडली बहनों के साथ साथ लाडली बहना आवाज योजना प्रत्तिक परिवार एम रोजगा जिसी योजनाओं को सरकार आगे बढ़ाएगी किसानों के लिए जो वचन दिये वो भी पूरे होंगे